हेलो गाइस, कैसे आप सब? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं Dragon Man, क्या दोबारा लिखी जाएगी मानव सभ्यता की कहानी। तो आज के इस वीडियो में यही टॉपिक पे हम लोग चर्चा करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए तभी जाकर के आपको इसके बारे में जानकारी मिलेगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चीन में मिली है Dragon Man की खोपड़ी। चीन में एक काफ़ी पुरानी खोपड़ी मिली है जिसे लेकर कहा जा रहा है कि यह मानव जाति के सबसे करीबी पूर्वज हो सकते हैं। इसकी खोज दूसरी बार हुई है। Researchers discovered ancient skull China के वैज्ञानिकों ने यह खुलासा किया है कि ये देश के उत्तर पूर्व के हिस्सों में मिली है। इसका नाम होमोलेंगी या Dragon Man बताया जा रहा है। वैज्ञानिकों का यह दावा है कि इसकी वंशावली उन आधुनिक मानव के नज़दीकी संबंधी हो सकते हैं जिन्हें हम अच्छी तरह से जानते हों। पचासी साल पहले भी इसकी खोज की गई थी। 2018 में इसे फ़िलहाल खोजा गया था और 1930 ईस्वी में जापानी सेना के डर से इसे कुएं में छिपा दिया गया था। होमोलेंगी को लेकर कहा जा रहा है कि ये पूरे एशिया में फैले हुए थे और ये बेहद ज़्यादा कठिन वातावरण में रहते थे। रिसेंटली अभी Israel में भी ऐसा ही खोपड़ी देखने को मिला था। स्ट्रीगर का कहना है, स्ट्रीगर जो एक रिसर्चर है, उन्हीं का कहना है कि अगर इसे एक अलग प्रजाति की दर्जा दे दिया जाए तो ये हमारे नज़दीकी संबंधी हो सकते हैं। Researchers discovered ancient skull China के मुताबिक खोपड़ी लगभग डेढ़ लाख साल पुराना बताया जा रहा है और इनका यह कहना है कि शायद यह बाढ़ वाले जंगली इलाकों में रहते होंगे। इस पे और रिसर्च किया जा रहा है और पता लगाने की कोशिश किया जा रहा है कि क्या कुछ और मिल सकता है। तो बने रहें वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा ये वीडियो आप ज़रूर कमेंट करके बताएं। तो आज के लिए इतना ही। jai hind, jai bharat, वंदे मातरम।